नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 नवंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, कृष्ण पक्ष की पहली तिथि है, नक्षत्र रोहिणी है, योग शिव है। दिन का जो करण है वो कौलव है और जो रात का करण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह छः बजकर चवालीस मिनट से लेकर आठ बजकर छः मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर काम आप आरंभ कर सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर दस बजकर पचास मिनट तक और यमगंड काल दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दो बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी आरंभ नहीं करना। आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उस प्रकार आज के दिन बुध और गुरु का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उस विषय पर आपको कुछ अच्छी बातें उभर कर सामने आ सकती है, कुछ अच्छी खबर मिल सकती है। अगर आप कोई नया बिजनेस शुरुआत करना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आपके घर के जो लोग होंगे उनके लिए आपको कुछ खर्चे करने पड़ सकते हैं, लेकिन वो सकारात्मक रूप से होंगे। आज के आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में भी आज के दिन कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु, आपके सप्तम भाव में में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। जो भी आपके भविष्य के बारे में जो योजना होंगी उसके बारे में शुरुआत हो सकती है या फिर उसके संदर्भ में कुछ अच्छे खबर आपको मिल सकती है, जिसकी वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा बन सकता है। दिन बहुत ही अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन आपको लाभ तो नहीं मिलेंगे, लेकिन घूमना फिरना आज के दिन आपका काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, जो कि सकारात्मक रूप से शुभ फलदायी भी होगा। उसी प्रकार आज के दिन आपको कुछ अच्छी ऐसी बातें समझ सकती है जो कि फ्यूचर में जाके, आगे जाके आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं, खास करके पैसे के मामले में। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। उसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित, आप ही के सब षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके सप्तम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है, खास करके जो सिंह राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे वह भी आपके साथ बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली नजर आएंगे, उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद भी मिल सकती है। तो दिन बहुत अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो दिन बहुत अच्छा, आज आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा देखा जाएगा। मित्र परिवार जो है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में बहुत अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। काफ़ी अच्छा दिन है। जो भी महत्वपूर्ण शुरुआत आप करना चाहते हो बिजनेस के बारे में या फिर किसी और क्षेत्र के बारे में, तो वो आज आप कर सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके पंचम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको प्रत्यक्ष लाभ तो नहीं मिलेंगे, लेकिन घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आपने आपके बिजनेस के बारे में कुछ सोचा है, कुछ बड़ी योजना के बारे में सोच रहे हैं, तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें या फिर खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। महत्वपूर्ण काम जो भी आपके काफ़ी दिनों से नहीं हो पा रहा है वो आज आप हाथ में ले सकते हैं, वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वो केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार जो धनु राशि के व्यक्ति जॉबलेस उनको जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड वगैरह लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट आज के दिन आपकी हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि का पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। कुछ अच्छे लाभ आप के दिन आपको मिल सकता है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दोनों में काफ़ी अच्छा अंडरस्टैंडिंग देखी जाएगी। नई रिलेशनशिप अगर बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ आप ही राशि का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, घर के जो लोग हैं उनके साथ घुलना मिलना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। अगर आप नई वास्तु लेना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित शनि के साथ चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है।
काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, बहुत ही अच्छा आज का दिन बीतने वाला है। आज के दिन आप थोड़ा सा बिजी रहोगे, आपका घूमना फिरना हो सकता है। महत्वपूर्ण जो भी काम कई दिनों से नहीं हो रहे वो आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होने की काफ़ी अच्छी संभावना बनती है। मित्र परिवारों में भी जो मित्र आपसे थोड़े वयस्क है उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। तो दिन बहुत अच्छा है, जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आज आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो दोस्तों, ये था दिनांक 20 नवंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।